गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी खुश होंगे और मामा के हाथ का हेल्दी और टेस्टी खाना खा के स्वस्थ होंगे। तो आइए शुरू करें आज की हिंदी की क्लास।
डियर चिल्ड्रन, पहले वीडियो में हमने स्वर उ की पहचान की और स्वर उ को डॉट्स के साथ लिखना सीखा। आज हम स्वर उ को राजमा के साथ बनाएंगे और उसके बाद विदाउट डॉट्स लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। Let's start dear children. बच्चों, आप भी ऐसे ही सुंदर सुंदर स्वर उ बनाएंगे। राजमा के साथ बना सकते हैं या आप किसी भी दाल के साथ में कंफर्ट है तो दाल के साथ भी आप स्वर उ बना सकते हैं। पेरेंट्स प्लीज़ बच्चों से ये एक्टिविटी आप करवाएं, because इस एक्टिविटी से बच्चों का आई हैंड कोऑर्डिनेशन बढ़ेगा, फिंगर मसल स्ट्रांग होगी। सो प्लीज़ यह एक्टिविटी आप जरूर करवाएं। This is your Hindi book. Take out page number 18. Page number 18. प्यारे बच्चों, आपने पहले डॉट्स के साथ में स्वर उ को लिखना सीखा था। स्वर उ, उ से उंगली। आज हम विदाउट डॉट्स स्वर उ को बनाने की प्रैक्टिस करेंगे। Let's start. Curve, another curve, sleeping line, और यह बन गया हमारा स्वर उ। आप भी ऐसे ही स्वर उ लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। पेरेंट्स प्लीज, अगर बच्चे नहीं लिख पाते हैं तो आप उनको डॉट्स लगा करके देंगे। लुक डियर चिल्ड्रन, अब हमें स्वर उ की पहचान करनी है और उनके ऊपर गोला बनाना है। तो आप बताइए मैम को, यह कौन सा स्वर है? ई। यह स्वर उ है? नहीं। यह स्वर उ है? यस। तो लगाइए गोला। ऐसे ही आपको इस लाइन में स्वर उ की पहचान करनी है और उसके ऊपर गोला लगाना है। पेज नंबर 19, करो और सीखो। अभी तक हमने स्वर उ की पहचान की है, उसको लिखना भी सीखा है। अब आप एक बार फिर से इन उपहार में स्वर उ को ढूंढेंगे और उसके ऊपर गोला बनाएंगे, मीन सर्कल। Let's start. यह उ से उपहार, यह स्वर उ है? यस। तो लगाइए गोला। ऐसे ही इन सभी उ से उपहार में आपको स्वर उ को ढूंढना है और उसके ऊपर गोला लगाना है। Do you understand dear children? तो आज हमने कौन से स्वर की पहचान की? स्वर उ। उ। Thank you dear children.